अभी हाल ही में आप लोगों ने देखा होगा कि हिमाचल प्रदेश में आपके विधानसभा चुनाव हुए थे और उसके बाद आपने देखा कि कांग्रेस को बहुमत मिला और उनकी तरफ से अब हिमाचल प्रदेश के नए मुख्यमंत्री होंगे सुखविंदर सिंह सुक्खू। और सुखविंदर सिंह सुक्खू को आप लोग अपनी स्क्रीन पर देख रहे होंगे। तो आज हम लोग हिमाचल प्रदेश के बारे में बात करेंगे, सुखविंदर सिंह सुक्खू के बारे में बात करेंगे और मुख्यमंत्री पद के बारे में बात करेंगे कि आखिर संविधान में कहाँ प्रावधान है मुख्यमंत्री का, इसकी नियुक्ति कौन करता है और कौन मुख्यमंत्री बन सकता है और इसका कार्यकाल क्या होता है मुख्यमंत्री का और इसके पास शक्तियां क्या होती हैं, क्या कार्य रहते हैं इसके, इन सब पर हम लोग बात करेंगे। कुछ और पिक्चर आप लोग देख लीजिए। और ये आप देख रहे हैं कि सुखविंदर सिंह सुक्खू का परिवार आप लोग देख रहे हैं, उनकी दो बेटियां, उनकी पत्नी आपको दिखाई दे रही होंगी। अगर हिमाचल प्रदेश की बात करें तो आप देखेंगे शिमला इसकी राजधानी है हिमाचल प्रदेश की और अंतर्राष्ट्रीय सीमा इसकी आप लोगों को देखने को मिलेगी चाइना से लगती है। और राज्यों में देखें तो लद्दाख, जम्मू कश्मीर, पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड से लगती है। इसकी दो राजधानियां हैं। एक आप देखेंगे कि ग्रीष्मकालीन राजधानी शिमला है और शीतकालीन राजधानी धर्मशाला है। और 1 नवंबर 1956 में इसे केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया था और पूर्ण राज्य का दर्जा इसे 25 जनवरी 1971 में मिला था। और जैसा कि आपको बताया कि विधानसभा में यहाँ अड़सठ सीटें हैं, राज्यसभा में यहाँ तीन सीटें हैं, लोकसभा में चार सीटें देखने को मिलेंगी। और पचपन हजार छह सौ तिहत्तर वर्ग किलोमीटर में आपका हिमाचल प्रदेश फैला हुआ है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। अब अगर हम लोग सुखविंदर सिंह सुक्खू की बात करें तो इनका जन्म आप देखेंगे कब होता है, 27 मार्च 1964 में नादौन हिमाचल प्रदेश में इनका जन्म हुआ था। और आप देखेंगे कि कमलेश ठाकुर इनकी पत्नी का नाम है। और इनकी शिक्षा की बात करें तो राजकीय उच्च विद्यालय कसुमपट्टी शिमला से इनकी शुरुआती शिक्षा होती है। और डिग्री कॉलेज संजौली से इन्होंने पढ़ाई की है। हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय शिमला से इन्होंने शिक्षा ली हुई है। और विधि में, कानून में स्नातक किए हुए हैं और राजनीति विज्ञान में मास्टर ऑफ आर्ट्स किए हुए हैं। तो यानी कि आप कहिए कि पढ़े लिखे भी हैं।
और राजनीतिक दल की बात करें तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से जुड़े हुए हैं। और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की बात करें तो बहुत पुरानी राजनीतिक दल है। आप देखेंगे 28 दिसंबर 1885 में इसकी स्थापना हुई थी। पहले देश की आज़ादी के लिए इसकी एक संगठन के रूप में स्थापना हुई थी और इसके पहले अध्यक्ष व्योमेश चंद्र बनर्जी थे, डब्ल्यू सी बनर्जी, और इसके संस्थापक ए ओ ह्यूम थे। अगर हम लोग सुखविंदर सिंह सुक्खू की राजनीतिक यात्रा की बात करें, राजनीतिक सफर की, तो आप देखेंगे कि उन्नीस सौ नवासी से उन्नीस सौ पंचानवे तक वो एन एस यू आई के प्रदेश अध्यक्ष रहे। अब आप लोग कहेंगे कि एन एस यू आई क्या है? ये आप देखते हैं कांग्रेस से जुड़ा हुआ एक संगठन है जिसे national student union of India के नाम से आप लोग जानते हैं। 9 अप्रैल 1971 में इसकी स्थापना हुई थी और इंदिरा गांधी फाउंडर थी इसकी। और आप देखेंगे कि नई दिल्ली में हेडक्वार्टर देखने को मिल जाएगा, तो इससे इसके अध्यक्ष रहते हैं। पर उन्नीस सौ अंठानवे से सन 2008 तक भारतीय राष्ट्रीय युवा कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष रहते हैं। फिर आप देखेंगे कि उन्नीस सौ बानवे से उन्नीस सौ संतानवे तक शिमला नगर निगम के पार्षद के रूप में काम करते हैं। उन्नीस सौ संतानवे से 2002 तक शिमला नगर निगम के पार्षद के रूप में वो पुनः निर्वाचित होते हैं। 2003 में वो राज्य विधानसभा के लिए निर्वाचित होते हैं। और विधायक बनने की अगर हम लोग बात करें ना, तो इसके लिए कम से कम आपकी उम्र 25 साल होनी चाहिए और अधिकतम उम्र की कोई सीमा नहीं रखी गई है, ठीक है। और विधायकों का चुनाव डायरेक्ट जनता के द्वारा होता है। अगर आपकी उम्र 18 साल हो चुकी होगी तो आप लोगों को वोटर सूची में नाम जुड़ चुका होगा और आप लोग वोट डालने भी जाते होंगे। फिर आप देखेंगे कि 2007 में राज्य विधानसभा के लिए वो पुनः निर्वाचित होते हैं। 2007 से 2012 तक मुख्य सचेतक कांग्रेस विधायक दल के रहते हैं। 2017 में वो 13वीं विधानसभा के लिए पुनः निर्वाचित होते हैं और 2017 में वो सार्वजनिक उपक्रम, विशेष अधिकार और व्यवसाय सलाहकार समितियों के सदस्य के रूप में नामित होते हैं। 2013 से 2019 तक हिमाचल प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष रहते हैं और 2022 में जो आपके हिमाचल प्रदेश में विधानसभा चुनाव हुए हैं वो फिर से आप देखिए नादौन निर्वाचन से निर्वाचन क्षेत्र से चुनाव जीते हैं। और ये सभी चुनाव कौन करवाता है? Election commission of India. देखिए चाहे आपकी विधानसभा हो, विधान परिषद हो, राज्यसभा हो, लोकसभा हो, राष्ट्रपति हो, उपराष्ट्रपति हो, भारतीय निर्वाचन इन्हें भारतीय निर्वाचन आयोग चुनाव की देखरेख करता है। और भारतीय निर्वाचन आयोग एक संवैधानिक संस्था है। अनुच्छेद 324 के तहत इसकी स्थापना की बात कही गई है। 25 जनवरी 1950 में इसकी स्थापना हुई थी। नई दिल्ली में हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। पहले मुख्य चुनाव आयुक्त हमारे सुकुमार सेन थे। और 2022 में ही आप देखिए इन्हें सुखविंदर सिंह सुक्खू को मुख्यमंत्री बनाया जा रहा है।
तो ये तो कहानी हो गई सुखविंदर सिंह सुक्खू की। अब मुख्यमंत्री पद की बात भी कर लेते हैं। देखिए, अगर आप लोग अनुच्छेद, संविधान का अनुच्छेद 164 पढ़ें, कितना? 164 अगर आप लोग पढ़ें तो इसमें प्रावधान करता है कि मुख्यमंत्री की नियुक्ति राज्यपाल करेगा। विधानसभा चुनाव में पार्टी के एक बहुमत प्राप्त नेता को राज्य के मुख्यमंत्री के रूप में नियुक्त किया जाता है। राज्यपाल के पास नाममात्र की कार्यकारी अधिकार है, लेकिन वास्तविक कार्यकारी अधिकारी मुख्यमंत्री के पास होता है। जिस तरह से आप लोग केंद्र सरकार में देखते हैं ना कि राष्ट्रपति एक तरह से नाम मात्र की शक्तियां रहती हैं, मुख्यमंत्री प्रधानमंत्री के पास वास्तविक शक्तियां रहती हैं, उसी तरह से राज्यों में भी ऐसा ही होता है। राज्यपालों के पास नाम मात्र की शक्तियां रहती हैं, मुख्यमंत्री वास्तविक शक्ति का एक तरह से आप देखिए अधिकारी होता है। और एक बात और आपको बता दूं, किसी को भी मुख्यमंत्री नहीं बना देगा राज्यपाल उठा के, जिसके पास बहुमत होगा उसी को मुख्यमंत्री बनाया जाएगा। अब आप में से बहुत सारे लोग ये भी पूछेंगे, मान लीजिए किसी भी पार्टी को बहुमत नहीं मिला है, तो आप देखिए सबसे पहले किसको सबसे बड़ी जो पार्टी होगी, जो जिसके पास बहुमत होगा, आप देखिए सबसे ज्यादा विधायक होंगे, उसको सरकार बनाने के लिए न्योता दिया जाएगा। अगर वो नहीं आती है तो दूसरे नंबर पर, तीसरे नंबर की, इस तरह से बात होती है। या फिर आप देखिए उस व्यक्ति को जो बहुमत जुटाने की आसार होंगे, जिसके पास बहुमत जुटा सकता है, उसे भी आमंत्रित किया जा सकता है सरकार बनाने के लिए। हालांकि राज्यपाल द्वारा प्राप्त विवेकाधीन शक्तियां राज्य प्रशासन में मुख्यमंत्री की शक्ति, अधिकार और प्रभाव, प्रतिष्ठा और भूमिका को कुछ हद तक कम कर देती है। और एक व्यक्ति जो राज्य विधानसभा का सदस्य नहीं है उसे छह महीने के लिए मुख्यमंत्री के रूप में नियुक्त किया जा सकता है और उस समय सीमा के भीतर उसे राज्य विधानसभा की सदस्यता ग्रहण करनी होगी। ऐसा ना करने पर उसे मुख्यमंत्री पद का त्याग पत्र त्याग करना होगा। कहने का मतलब ये है कि आप अगर मुख्य, आप राज्यसभा में देखिए, आप लोग केंद्र में अगर आप जाएं, यानी कि सेंट्रल लेवल पर जाएं, तो अगर आप राज्यसभा लोकसभा के सदस्य नहीं है तब भी आप मंत्री बन सकते हैं, कैबिनेट मंत्री बन सकते हैं और प्रधानमंत्री बन सकते हैं। और इसी तरह राज्यों में अगर आप जाएं तो आप देखिए, अगर विधानसभा और जिस राज्य में विधान परिषद है, अगर इन दोनों के आप लोग सदस्य नहीं है तब आप मंत्री भी बन सकते हैं और मुख्यमंत्री बन सकते हैं। लेकिन छह महीने के अंदर आपको विधानसभा या विधान परिषद का सदस्य बनना अनिवार्य होता है, वरना आपको पद छोड़ना होगा। आपने देखा होगा कई उदाहरण आपको देखने को मिल जाएंगे। जैसे आपने देखा होगा कुछ समय पहले महाराष्ट्र में उद्धव ठाकरे, आपने देखा होगा ना तो विधानसभा के सदस्य थे ना ही विधान परिषद के, और वो मुख्यमंत्री बन गए थे। लेकिन छह महीने के अंदर उन्होंने विधान परिषद का सदस्य चुना गया था, ठीक है। और इसी तरह आपने देखा होगा पश्चिम बंगाल चलिए, ममता बनर्जी अपनी सीट से चुनाव हार गई थी, लेकिन फिर भी मुख्यमंत्री बन गई थी। लेकिन आगे चलकर उन्होंने एक सीट खाली करवाई थी, वहां से विधान विधायक बनकर वो हमेशा के लिए मुख्यमंत्री बनी रही आगे। अगर ऐसा ना होता तो उन्हें इस्तीफा देना पड़ता छह महीने के बाद, ठीक है। तो ये आप लोग याद रखिएगा। और सीएम के कार्यकाल की बात करें तो मुख्यमंत्री का कार्यकाल निश्चित नहीं होता है, वह राज्यपाल के प्रसाद पर्यंत पद धारण करता है। जब तक बहुमत रहेगा तब तक आप मुख्यमंत्री बने रहेंगे। और ऐसा तो है नहीं कि आप देखेंगे कि हमेशा के लिए आप मुख्यमंत्री नियुक्त कर दिए गए। अभी आप देखिए, जैसे महाराष्ट्र का उदाहरण दिया आपको, महाराष्ट्र में आपने देखा है कि उद्धव ठाकरे के पास बहुमत थे, वो मुख्यमंत्री बने रहे, जैसे ही बहुमत उनसे हटा उन्हें मुख्यमंत्री पद छोड़ना पड़ा। तो यही रहता है। राज्यपाल द्वारा उसे तब तक बर्खास्त नहीं किया जा सकता है जब तक कि वह विधानसभा में बहुमत प्राप्त हो, प्राप्त होता है उसके पास। और यदि वह विधानसभा में विश्वास मत खो देता है तो उसे त्यागपत्र दे देना चाहिए, अन्यथा राज्यपाल उसे बर्खास्त भी कर सकता है। अगर हम लोग मुख्यमंत्री की शक्तियों और कार्य की बात करें तो मंत्रिपरिषद के संबंध में राज्यपाल केवल उन्हीं व्यक्तियों को मंत्री के रूप में नियुक्त करता है जिनकी सिफारिश मुख्यमंत्री द्वारा की जाती है। ऐसा नहीं कि राज्यपाल किसी को भी मंत्री बना दे, नहीं, मुख्यमंत्री जिन्हें सिफारिश करेगा उसे ही मंत्री बनाया जाएगा। वह मंत्रियों के बीच विभागों का आवंटन और फेरबदल करता है। वह पद से इस्तीफा देकर मंत्रिपरिषद का विघटन कर सकता है, क्योंकि मुख्यमंत्री मंत्रिपरिषद का प्रमुख होता है, तो ये मुख्यमंत्री का काम है। राज्यपाल के संबंध में आप देखिए तो संविधान के अनुच्छेद एक सौ सड़सठ के तहत राज्यपाल और राज्य मंत्रिपरिषद के बीच मुख्यमंत्री एक कड़ी के रूप में काम करता है। मुख्यमंत्री द्वारा महाधिवक्ता, राज्य लोक सेवा आयोग, राज्य चुनाव आयोग आदि के अध्यक्ष सदस्यों जैसे महत्वपूर्ण अधिकारियों की नियुक्ति के संबंध में संबंध में राज्यपाल को वो सलाह दे सकता है। कौन? मुख्यमंत्री। राज्य के विधानमंडल के संबंध में अगर आप देखें तो वह नी, सभी नीतियों की घोषणा कर उसके द्वारा सदन के पटल पर की जाती है। वह राज्यपाल को विधानसभा भंग करने की सिफारिश भी करता है मुख्यमंत्री। और इसके अन्य कार्यों में देखें तो वह योजना बोर्ड का अध्यक्ष होता है। वह क्षेत्रीय परिषद संबंधित क्षेत्रीय परिषद के क्रमवार उपाध्यक्ष के रूप में काम करता है। एक समय में इसका कार्यकाल एक वर्ष का होता है। वह अंतर्राज्य परिषद और नीति आयोग का सदस्य होता है। इन दोनों परिषदों की अध्यक्षता प्रधानमंत्री साहब के द्वारा की जाती है। वह राज्य सरकार का प्रमुख प्रवक्ता होता है। आपातकाली आपातकाल के दौरान राजनीतिक स्तर पर वह मुख्य प्रबंधक भी होता है। राज्यपाल के राज्य के एक नेता के रूप में लोगों के विभिन्न वर्गों से मिलता है, उनकी समस्याओं के बारे में ज्ञापन प्राप्त करता है। वह सेवाओं का राजनीतिक प्रमुख राजनीतिक प्रमुख भी होता है। कौन? मुख्यमंत्री। तो इस तरह से आप देखेंगे कि ये मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू की कहानी हो गई और मुख्यमंत्री पद की कहानी हो गई है।
और मुझे लगता है कि इनके बारे में मालूम होना चाहिए। अगर आप किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तब तो आप देखिए पक्का इनसे क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में पूछे जाएंगे, और नहीं कर रहे हैं तब भी मुझे लगता है कि मुख्यमंत्री हमारे देश में बनता है राज्यों में आपके में, तो आप मुख्यमंत्री के बारे में तो आपको मालूम होना चाहिए ना। और काफ़ी चर्चा में बने रहते हैं आजकल मुख्यमंत्री। और आपको केंद्र में बताया ना सेंट्रल में कि आप देखिए जैसे एस जयशंकर साहब हमारे, आपने देखा होगा कि वो राज्यसभा से क्या है, हमारे विदेश मंत्री हैं ना एस जयशंकर साहब, वो राज्यसभा से सदस्य हैं और आप ये देखिए फिर विदेश मंत्री बने हैं। तो आप देखेंगे ऐसा नहीं है कि आपको लोकसभा का सदस्य होना जरूरी है या किसी सदन का सदस्य जरूरी है जब आप प्रधानमंत्री बन रहे हैं, कैबिनेट मंत्री बन रहे हैं, उस समय नहीं है तब भी आप बन सकते हैं, लेकिन छह महीने के अंदर आप लोग क्या सदस्य बन जाना चाहिए, ये जरूरी रहता है, ठीक है।